मेर कुमार अपना असली रूप जो एक महशी का है धारन करने का मन बना लेते है क्योंकि एक महशी ही है जो बेडिया को मार सकता है शो के अपकमिंग एपिसोड में इशा को यह एहसास हो जाता है कि वो अर्मान के बिना नहीं रह सकती इशा के वापस लोट कर आने पर अर्मान बहुत ज्यादा खुश होता है क्योंकि जो कुछ भी हुआ था उसके बाद उसे नहीं लगा कि इशा कभी वापस आएगी इशा अर्मान से प्रॉमिस करती है कि वो उसका राज हमेशा राज ही रखेगी और ऐसा कुछ नहीं करेगी जिससे अर्मान को कभी तकलीफ दुख या दर्द हो दूसरी और कैट से बाहर निकला वीर का सिर्फ एक ही मकसद है अपने प्यार काव्या को जिन्दगी देने का और उसके लिए उसे चाहिए इशा जी हाँ वीर को इशा की जरूरत है बिकाज शी इस दे डॉपल गैंग और इसी लिए वो इशा को उसके कमरे से उठा लेता है अर्मान जब तक वहाँ पर पहुंचता है तब तक वीर ने वो रिच्वल शुरू भी कर दिया होगा जिससे काव्या को जिन्दगी मिले भले ही रिच्वल के दौरान इशा की मौत हो इशा को वी इसे कैसे बचाएगा अर्मान जानने के लिए देखते रहिए तेरे इश्क